तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 11 अगस्त 2019 रविवार के दिन का। तो आज का दिन जो है 12 में से 4 राशि वालों के लिए विशेष उपलब्धि वाला हो सकेगा। अन्य राशि वालों को आज मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी। तो आज श्रावण मास शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि है, रविवार का दिन है। तो रविवार का दिन भगवान सूर्य नारायण को समर्पित है। रविवार के दिन भगवान सूर्य देव की उपासना करने से विशेष मान सम्मान व कार्य क्षेत्र में यश की प्राप्ति होती है। जिनकी राशि या जन्म कुंडली में सूर्य ग्रह अशुभ स्थान पर होते हैं, उन्हें सुख सौभाग्य की कमी आती है, मान सम्मान की प्राप्ति नहीं होती है, वह कार्य में यश भी नहीं मिलता है। हर कार्य में उनको बाधाएं आती है, जीवन उनका संघर्षमय बना ही रहता है। तो सूर्य ग्रह की विशेष कृपा को पाने के लिए रविवार का व्रत करना चाहिए। वह प्रतिदिन सूर्योदय के समय एक तांबे के पात्र में जल, पुष्प, अक्षत, गंध आदि लेकर के सूर्य भगवान को जल अर्पण करना चाहिए। सामाजिक व राजनीतिक क्षेत्र में विशेष सफलता की कामना यदि हो तो प्रतिदिन आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना चाहिए या सूर्य देवता के नाम मंत्रों का श्रद्धापूर्वक जाप करना चाहिए, जिससे जीवन हमारा सुख समृद्धिशाली बना रहता है और सुख सौभाग्य की हमेशा हमको प्राप्ति होती है। तो आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल पाँच बज के सैंतालीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम सात बज के चार मिनट पर। दिन की शुरुआत आज मूल नक्षत्र से रहेगी। वेधत्री वेधृति नाम का शुभ योग आज रहेगा। धनु राशि में आज चंद्रमा का संचरण रहेगा। आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के ग्यारह बज के उनसाठ मिनट से तो बारह बज के बावन मिनट तक रहेगा। तो अभिजीत मुहूर्त के दौरान कोई भी शुभ कार्य आप शुरू कर सकते हैं, किसी नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त आरंभ होगा शाम पाँच बज के अट्ठारह मिनट से तो शाम छः बज के ग्यारह मिनट तक चलेगा। तो इस दौरान कोई शुभ कार्य की शुरुआत आप नहीं करें। आज राहु काल का समय रहेगा शाम पाँच बज के चौबीस मिनट से तो शाम सात बज के चार मिनट तक राहु काल रहेगा। तो राहु काल के दौरान भी कोई शुभ व मांगलिक कार्य शुरुआत नहीं करें, कोई नया काम शुरू नहीं करें। आज दिशाशूल रहेगा पश्चिम दिशा में, तो पश्चिम दिशा की ओर मुख करके कोई शुभ व मांगलिक कार्य की शुरुआत नहीं करें, पश्चिम दिशा की यात्रा भी नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता का नाम उच्चारण करके यात्रा कर सकते हैं।
और आज चौगड़िया के अनुसार शुभ मुहूर्त इस प्रकार से रहेंगे। प्रातःकाल चर का चौगड़िया आरंभ होगा प्रातः सात बज के सत्ताईस मिनट से आरंभ होकर के तो नौ बज के छह मिनट तक रहेगा। प्रातःकाल लाभ का चौगड़िया आरंभ होगा नौ बज के छह मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातः दस बज के छियालीस मिनट तक रहेगा। प्रातःकाल अमृत का चौगड़िया आरंभ होगा दस बज के छियालीस मिनट से तो बारह बज के छब्बीस मिनट तक रहेगा। दोपहर में शुभ का चौगड़िया आरंभ होगा दो बज के पाँच मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के तीन बज के बयालीस मिनट तक रहेगा। तो चौगड़िया के अनुसार इन शुभ मुहूर्तों में कोई भी शुभ व मांगलिक कार्य की शुरुआत आप कर सकते हैं, कोई भी नया काम शुरू कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की खरीदी या बिक्री का कार्य आप इस दौरान कर सकते हैं। तो आज सितारों के शुभ प्रभाव से आज कुछ लोगों को शुभ फलों की प्राप्ति होगी, कुछ लोगों को अशुभ फलों की प्राप्ति होगी। तो आज शुभ ग्रहों की दृष्टि के कारण वृषभ, मिथुन, सिंह, कन्या राशि वाले लोगों के लिए दिन आज काफी शुभ रहने वाला है और कर्क, तुला, धनु, मकर और मीन राशि वाले लोगों के लिए आज मिला जुला परिणाम रहेगा। वहीं आज मेष, वृश्चिक और कुंभ राशि वालों को थोड़ा सा संभल करके काम करना होगा। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अपने व्यवसाय के विस्तार में पैसा लगा लगाने की योजना आप बना रहे हैं तो व्यावसायिक लोगों के व्यवसाय में अच्छा परिणाम आपको मिल पाएगा। आज कलाकार और पेशेवर को अच्छी पहचान मिल पाएगी और व्यापार में काफी मुनाफा आज आपको मिल सकता है। कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता के आज योग आपके लिए बन रहे हैं। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यह समय निवेश के लिए आपके लिए ठीक नहीं है। इस समय मिश्रित परिणामों की आपको प्राप्ति होगी। आपकी आमदनी में वैसे बढ़ोतरी होगी, लेकिन साथ ही साथ आपका खर्च भी इस दौरान बढ़ सकता है। आप परिवार के सदस्यों पर बहुत पैसा खर्च कर सकते हैं। बिना सही जांच के आज पैसे का खर्च नहीं करें। कहीं भी निवेश करने से पहले सोच विचार अवश्य करें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो साथी के साथ अच्छा समय आपका व्यतीत होगा। आपको अपने परिवार के सदस्यों के साथ साथ अपने जीवन साथी के साथ एक अच्छा रिश्ता बनाए रखने में आज मदद मिलेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो निवेश पर आपका रिटर्न आज कम हो सकता है। बेहतर रिटर्न पाने के लिए गति और समय की दूरी तय करने की कोशिश अवश्य करें, यानी सही प्लानिंग के साथ अपना काम करें तो आपको व्यवसाय में सफलता मिलेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको पेट से संबंधित कोई परेशान समस्या परेशान कर सकती है। शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें, विशेष करके खान पान पर नियंत्रण बनाए रखें तो बेहतर रहेगा। आज आपका शुभ अंक दो है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय सूर्य देवता को जल अर्पण करें, यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज हो सकता है।
अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि ग्रहों की स्थिति आपको वर्तमान स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में मदद करेगी। आपको अपने सहयोगियों और अपने उच्च अधिकारियों से सराहना मिलेगी। जिस किसी क्षेत्र में आप कार्य कर रहे हो, आज आपको समर्थन लोगों का मिल पाएगा। आपकी ईमानदारी और मेहनती स्वभाव के कारण आज अपने संस्थान के द्वारा आपको विशेष मान्यता प्राप्त हो सकती है, जो आपके लिए बेहतर उन्नति का कारण हो सकती है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि व्यापार में हर उपक्रम में बाधाएं आपको हो सकती है। रचनात्मक क्षेत्र के लोगों को कड़ी मेहनत के बाद सफलता के योग बनेंगे, लेकिन उनकी प्रतिभा दूसरे हिस्से में और उनके काम को मान्यता भी दी जाएगी। आपको अपने सीनियर्स से आज सतर्क रहना होगा, पर आपके परिवार के सदस्यों के साथ प्रेमपूर्ण आपका व्यवहार रहेगा, जिससे आपका काम में मन लगा रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपने व्यक्तिगत और प्रोफेशनल लाइफ के बीच संतुलन बनाने की आवश्यकता आपको रहेगी। अपने रिश्तों को बचाने के लिए आपको खर्च भी आज करना पड़ सकता है, कुछ त्याग भी आज आपको करना पड़ सकता है। आज सोच समझ करके आज काम करें तो आपकी लाइफ उत्तम रहेगी। व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपको बेहतर वित्तीय स्थिति और बेहतर कैरियर पाने के लिए आज एकाग्र मन को रखने की आवश्यकता रहेगी। अपने लक्ष्य को ध्यान में रख करके अपने काम को आप करते जाएं तो व्यवसाय में आपको सफलता मिलेगी। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन आपके लिए इस प्रकार से रहने वाला है कि आज मानसिक तनाव के कारण आपका स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, इसलिए किसी प्रकार का तनाव आप नहीं लें, सकारात्मक रवैया रखें तो आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। आज आपका शुभ अंक तीन है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात किसी भी देव मंदिर में अनाज का दान करें, यथाशक्ति अपने इष्ट देवता का वहां बैठ करके नाम उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज हो सकता है। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कैरियर के बारे में एक बहुत अच्छा समय आज का आपके लिए हो सकता है। यदि आप नौकरी या स्थानांतरण के बारे में विचार कर रहे हैं, कोई प्रयत्न कर रहे हैं तो आपको इस समय बेहतर अवसर मिल जाएंगे, अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी। आपको कैरियर में तरक्की और बेहतरी आज के समय मिल सकती है। यदि आप व्यापार करते हैं तो व्यापार में भी विशेष लाभदायक योग आपके लिए बनेंगे। कोई अच्छी डील आपके द्वारा हो सकती है जो आपको भविष्य में काफ़ी मुनाफा भी दे सकती है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके परिवार में कुछ गलतफहमी आपके द्वारा हो सकती है और परिवार के सदस्यों के बीच सामंजस्य की कमी भी हो सकती है। इन सभी मुद्दों को सुलझा लें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। खुशहाल पारिवारिक जीवन को बिताने के लिए आज आपको धैर्य से काम लेना होगा तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप अपने परिवार के लिए कुछ बेहतर करने के बारे में विचार करेंगे। इस समय आपका व्यक्ति व्यक्तिगत जीवन बेहतर रहेगा और प्रेम को स्वाभाविक रूप से दिखाने में भी आज आप सक्षम व सफल रहेंगे।
यदि व्यवसाय की आज हम बात करें तो इस समय आप सब कुछ स्थगित कर सकते हैं और कड़ी मेहनत करने से बचने की कोशिश भी आज कर सकते हैं। कम एकाग्रता और इच्छा शक्ति की कमी आज आपको घेर सकती है और हो सकता है कि आप इसको धैर्य का नाम भी दे दें, इसलिए आज अपने एकाग्र में कमी आप नहीं आने दें। सकारात्मक रवैया रखें, अपने आत्मविश्वास के दम पर आप काम करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन आपके लिए इस प्रकार से रहने वाला है। स्वास्थ्य संबंधी मुद्दों और हर चीज में रुचि की कमी आपके लिए हो सकती है। इस समस्या को दूर करने के लिए सक्रिय जीवन शैली को अपनाने का प्रयत्न करें तो आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर अच्छा पड़ेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आर्थिक रूप से इस समय मिश्रित परिणामों की आपको प्राप्ति होगी। आपकी कमाई तो बढ़ेगी, साथ ही खर्च भी आपका बढ़ जाएगा। आप इस समय में वाहन, मकान या संपत्ति आदि की खरीदारी करने में निवेश कर सकते हैं। आपके परिवार के सदस्यों के लिए दान आदि में कुछ खर्च अधिक हो सकता है। आज दान आदि में खर्च करना आपके लिए काफी शुभ फलदायी हो सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आलस्य आज आपको घेर सकता है, लेकिन आपको कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता आज रहेगी। आज प्राकृतिक वस्तुओं का नुकसान आप बिल्कुल नहीं करें तो बेहतर रहेगा और वांछित परिणाम प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत अवश्य करें। मन को एकाग्र करके अपने काम में मन को लगाए रखें तो आज आपको सफलता मिलेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो क्रोध और तर्क वितर्क से बचने का प्रयास प्रयास आज आपको करना चाहिए, लेकिन इस बीच आपके रिश्ते दोबारा सामान्य हो जाएंगे। आप अपने साथी के प्रति बेहद आकर्षित और कामुक भी हो सकते हैं, इसलिए अपने मन को नियंत्रण में बनाए रखें तो आज आपके लिए उत्तम रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो इस समय आप पैसे और कमाई के बारे में बेहतर समय देख पाएंगे। आपके आज विवाद भी बढ़ सकते हैं। इस समय एक शानदार वैसे जीवन का आनंद भी आप ले सकते हैं। आप घर या वाहन आदि की खरीदारी कर सकते हैं। आप शुभ घटनाओं और यात्राओं पर पैसा अधिक खर्च कर सकते हैं। आज विशेष करके खर्च पर अपना नियंत्रण आप बनाए रखें तो अच्छा रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी आपको नहीं रहेगी, फिर भी आज अपने स्वास्थ्य का आप ध्यान रखें, नियमित दिनचर्या का पालन करें तो उत्तम रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए, विशेष लाभ को प्राप्त करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण के मंदिर में पीले फलों का दान करें, यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज हो सकता है। अगली राशि है सिंह।
सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि पारिवारिक जीवन औसत रूप से आपका अच्छा रहेगा। आपको अपने रिश्तों का समर्थन मिलेगा। आपके परिवार में इस समय कोई समारोह या विशेष आयोजन हो सकता है। आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ कहीं लंबी दूरी की यात्रा पर भी जा सकते हैं। यात्रा करना भी आज आपके लिए लाभप्रद हो सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपको सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत की आवश्यकता आज रहेगी। आपको कुछ बाधाओं और वित्तीय मुद्दों का सामना भी आज करना पड़ सकता है। बहुत अधिक तनाव और स्वास्थ्य आदि समस्याओं से आज परेशान हो सकते हैं, इसलिए आज विशेष करके किसी प्रकार का तनाव आप नहीं लें। सकारात्मक रवैया रखते हुए अपना काम करते रहें तो आपको सफलता मिलेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो परिवार के सदस्यों के बीच समस्याओं का समाधान होगा। आप परिवार के सदस्यों के बीच सामंजस्य बढ़ाते हुए अपने आप को देख पाएंगे। आपके रिश्तों में आज मजबूती व निखार आएगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो जो लोग पैसा लगाने का प्रयत्न कर रहे हैं उनके लिए पैसा निवेश करने का यह सबसे अच्छा समय हो सकता है। आपको अपने निवेश से अच्छा लाभ भी प्राप्त हो जाएगा और अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए बेहतर अवसर भी आज आपको प्राप्त हो जाएंगे। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज ज़्यादा काम का दबाव होने के कारण आज तनाव आपको अति उत्पन्न हो सकता है। आज तनाव से बचने के लिए उचित आराम करने की आपको आवश्यकता रहेगी। शारीरिक स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे तो आज बेहतर रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान राधा राधा कृष्ण जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके उनको लाल पुष्प की माला अर्पण करें और तुलसी पत्र अर्पण करें। यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज हो सकता है। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम की इस प्रकार से प्राप्ति हो सकती है। आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और आप अपनी चुनौतियों और लक्ष्यों को सफलता से पूरा कर पाएंगे। कुछ अप्रत्याशित वित्तीय लाभ आज आपको मिल सकते हैं। आपको कार्य में सकारात्मक समर्थन आज लोगों का मिल सकता है। पारिवारिक सहयोग व समर्थन के कारण कार्य क्षेत्र में अच्छी उन्नति आज आप प्राप्त कर पाएंगे। आर्थिक रूप से भी काफी लाभ प्राप्त कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। दूसरों की मदद के बिना कुछ भी करने की कोशिश आप नहीं कर पाएंगे। अपने अहंकार अति उत्साह से आज काम करने की कोशिश आप कर सकते हैं, इससे आपको आज बचना चाहिए। अपने व्यवसाय के विस्तार के संबंध में आज विशेष सतर्क रहने की आज आपको आवश्यकता रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो वैवाहिक जीवन जीवन या रिश्तों में समझौता करके इसका आनंद आप ले पाएंगे।
आज सार्वजनिक स्थानों पर अपने जीवन साथी पर नाराज या क्रोध आपको जाहिर नहीं करना चाहिए तो आपके लिए ठीक रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो अप्रत्याशित धन प्राप्त होने की संभावना अधिक आपके लिए हो सकती है। आप कुछ धन आदि दान भी कर सकते हैं, दान पर खर्च आपका बढ़ सकता है। यदि आप अपने पूर्वजों की संपत्ति या धन के लिए किसी लड़ाई लड़, किसी प्रकार की लड़ाई लड़ रहे हैं तो इस समय आज आपको उसमें सफलता मिल सकती है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आपके परिवार के सदस्यों का स्वास्थ्य बेहतर रहेगा, लेकिन आपके पिता का स्वास्थ्य आपकी चिंता का कारण हो सकता है, इसलिए उनके स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें तो बेहतर रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आज सभी विघ्न संकट बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके उनको दूर्वा अर्पण करें। यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से सारे विघ्न संकट बाधाएं आपकी दूर होगी, आर्थिक पक्ष भी आपका मजबूत रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि इस समय आप अपने संस्थान या कार्य क्षेत्र या सरकार या कुछ संगठनों संगठनों के द्वारा मान्यता प्राप्त कर सकते हैं, सम्मान की प्राप्ति कर सकते हैं। इससे आपको अपने आत्मविश्वास को वापस लाने में मदद मिलेगी, काम में आपकी रुचि बढ़ेगी, जिज्ञासा आपकी बढ़ेगी। कुछ लोगों को दूसरी जगह स्थानांतरण हो सकता है और कुछ लोगों को नौकरी में कुछ परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है, इसलिए धैर्यपूर्वक अपने काम को करें तो बेहतर रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कला के क्षेत्र में अच्छे अवसर वैसे आपको मिलेंगे, फिर भी समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है। किसी भी अनुबंध को स्वीकार करने से पहले सावधानी रखने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि कुछ व्यक्तिगत कारणों से उन्हें आपको छोड़ना भी पड़ सकता है। काम और प्रतिभा से आज आपको वैसे पहचान मिल पाएगी, उनमें सावधानी पूर्वक आज आपको आगे बढ़ना होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आवेगपूर्ण निर्णय आपके जीवन में आज परेशानी पैदा कर सकते हैं। अपने प्रियजनों को नुकसान से बचाना चाहते हैं तो आपको अपने जिद्दी स्वभाव पर नियंत्रण रखने की आज आवश्यकता रहेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो खर्चों के लिए कोई ऋण या कर्ज आदि नहीं लें। महत्वपूर्ण निर्णय लेने में आपको थोड़ी परेशानी आज हो सकती है। कोई संपत्ति भी आपके हाथ से निकल सकती है, इसलिए आज सावधानी पूर्वक अपने काम को करते रहें तो अच्छा रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो हाथ, पैर और कान से संबंधित कोई स्वास्थ्य संबंधी छोटी मोटी समस्याएं आपको परेशान कर सकती है, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें तो बेहतर रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर के ईशान कोण में पूर्व दिशा में शुद्ध घी का दीपक जला करके यथाशक्ति गायत्री महामंत्र का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज हो सकता है। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि दूसरों को सुनने और उनके विचारों और शब्दों का सम्मान करने की कोशिश आज अवश्य करें। दूसरों का अपमान कभी नहीं करें, जो आपको हर उपक्रम में सफलता पाने में मदद भी करेंगे। आपको अपने मित्रों और सहकर्मियों से अच्छा समर्थन व सहयोग मिल पाएगा। आपको अपने कार्य क्षेत्र से भी अपनी पहचान मिल पाएगी। आज कार्य क्षेत्र में मन लगा करके आप काम करें, एकाग्र चित्त से काम करें तो आपके लिए काफ़ी उत्तम फलदायी रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अनावश्यक खर्च और पैसों की बर्बादी से बचने का प्रयत्न करें, आपको भविष्य के लिए पैसे बचाने में मदद होगी। इस समय बड़े उपक्रमों पर पैसा लगाना आपके लिए उचित नहीं रहेगा। प्रमुख निवेशों को स्थगित करने का प्रयत्न करें तो आपके हित में रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जीवन जीवन में स्थिरता पाने के बाद ही आपको आज हर विषय में मन लगेगा। आज जीवन साथी चुनने में दिखावे से ज़्यादा बौद्धिक बौद्धिक क्षमता पर ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। बौद्धिक कार्यों को करने से आज आपको सफलता के योग बनेंगे। आज व्यवसाय की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहने वाला है। यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में आपको बढ़ोतरी या उन्नति मिल सकती है, लेकिन साथ ही आपको काम का अतिरिक्त बोझ भी मिल सकता है। इस वजह से आप अपने परिवार को ज़्यादा समय नहीं दे पाएंगे। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि प्रवास करने से आज आपको बचना चाहिए, यात्रा से आपको बचना चाहिए। यात्रा में खान पान का नियंत्रण आप नहीं रख पाएंगे, इसलिए स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। आज विशेष करके यदि आप यात्रा करना चाहते हैं तो अपने खान पान पर विशेष नियंत्रण रखें, दिनचर्या अपनी संयमित रखें तो बेहतर रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका क्रीम कलर है। क्रीम कलर का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण के मंदिर में फलों का दान करें, वहां बैठ कर के उनके नाम मंत्रों का यथाशक्ति उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज हो सकता है। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि नए व्यवसाय से काफ़ी लाभ की प्राप्ति आप कर पाएंगे। आर्थिक स्थिति भी आपकी मजबूत रहेगी। आप किसी धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं। यात्रा करना आज आपके लिए शुभ फलदायी हो सकती है। आज का समय आपके लिए बेहतर साबित होगा, श्रेष्ठ होगा। विदेश या दूर में शिक्षा का विचार कर रहे विद्यार्थी वर्ग को सफलता प्राप्ति के लिए अपने प्रयत्न जारी रखना चाहिए। आपको सफलता उसमें अवश्य मिल जाएगी।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अधिक कार्यभार और प्रोत्साहन आपको वैसे मिलेगा। ब्याज और स्वास्थ्य के मुद्दों की कमी के कारण आप अपने कार्यों को पूरा करने में सक्षम नहीं हो पाएंगे। वांछित परिणाम प्राप्त करने के लिए आज आपको कड़ी मेहनत व संघर्ष की आवश्यकता रहेगी। जितने अधिक आप मेहनत करेंगे उतनी ही अच्छी सफलता हासिल कर पाएंगे। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल हो सकती है। आपके पारिवारिक रिश्ते बेहतर होंगे और मित्रों और प्रियजनों से अक्सर मुलाकात वैसे आपकी होगी। जीवन साथी से आपके संबंध प्रगाढ़ रहेंगे। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो इस समय आपके लिए मिश्रित परिणाम की प्राप्ति होगी। करियर के लिहाज से आपको अतिरिक्त जिम्मेदारियों के कारण ज़्यादा काम का दबाव सहना पड़ सकता है। आप घर से दूर भी काम कर सकते हैं, घर से दूरी बना करके भी आज आपको रहना पड़ सकता है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य संबंधी छोटी छोटी समस्याएं आज आपकी चिंता का कारण हो सकती है, इसलिए किसी प्रकार का तनाव आज नहीं लें, इसका बुरा असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात किसी भी देव मंदिर में शुद्ध घी का दान करें। यथाशक्ति अपने इष्ट देवता का नाम उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज हो सकता है। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपका काम आपकी अपेक्षा के अनुसार होने से उम्मीद के मुताबिक फल आपको आज मिल सकता है। इस समय किसी भी योजना के लिए धन की कमी आपको महसूस नहीं रहेगी। आर्थिक पक्ष वैसे आपका मजबूत रहेगा। आपके परिवार में सुख व शांति का माहौल आज रहेगा। आज धैर्यपूर्वक काम करें तो आज परिवार में सुख समृद्धि आपके बनी रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि लापरवाही या गलत सूचना के कारण आपके उच्च अधिकारी आपसे नाराज हो सकते हैं। आपको काम करते समय, लोगों से संवाद करते समय, बातचीत करते समय विशेष सतर्क रहने की आज आवश्यकता रहेगी तो अच्छा रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप अपने रिश्तों को लेकर अनिश्चित स्वयं को महसूस कर सकते हैं। इस दौरान कोई विवाह संबंधी निर्णय नहीं लेना आपके लिए बेहतर रहेगा। आपके रिश्तों के प्रति आज आप सतर्क रहें तो उत्तम रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आप बहुत सी नई चीज़ें सीख पाएंगे जो भविष्य में आपके लिए काफ़ी वृद्धि कारक रहेगी। आप नए लोगों से मिल पाएंगे और नए वातावरण पर काम करने के लिए आज आप तैयार रहेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आपको छोटी छोटी हो सकती है, जिनका संबंध आपके दांतों, हड्डियों और पेट से संबंधित हो सकता है। आज नियमित दिनचर्या का यदि आप पालन करेंगे तो आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा।
आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष के यहाँ शुद्ध घी का आटे का दीपक जला करके पीपल वृक्ष की यथाशक्ति परिक्रमा करें, अपने इष्ट देवता का यथाशक्ति नाम उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज हो सकता है। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को शुभ परिणाम आज इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप यदि सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग या रचनात्मक कार्यों से जुड़े हैं, बौद्धिक कार्य करने वाले विषयों में काम कर रहे हैं तो आपको उसमें सफलता प्राप्त हो जाएगी। आप कला या फैशन से संबंधित विषयों में ध्यान केंद्रित करने करके उनमें प्रगति प्राप्त कर सकते हैं। अध्ययन में अधिक समय व्यतीत करने के कारण आज आपको उच्च शिक्षा में भी सफलता के योग बन रहे हैं। विद्यार्थी वर्ग को आज विशेष करके एकाग्रता से पढ़ाई करने की आवश्यकता है, आपको सफलता मिल जाएगी। यदि आप व्यापार करते हैं तो व्यापार में कोई बड़ा मुनाफा आज आपको मिल सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि दूसरों के कार्य में दखल अंदाजी बिल्कुल नहीं करें, बिना पूछे किसी को सलाह या किसी को आज्ञा नहीं दें। इससे आपके सहकर्मियों, उच्च अधिकारियों के साथ कुछ मतभेद, कोई समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपका संदिग्ध व्यवहार आपके वैवाहिक जीवन को प्रभावित कर सकता है। फैमिली के साथ ट्रिप या यात्रा की योजना आप बना सकते हैं। यात्रा करना आज आपके लिए सुखदायी हो सकता है। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो लोग आपके शब्दों का गलत इस्तेमाल कर सकते हैं। परिणाम स्वरूप आपके प्रति नकारात्मक विचारधारा हो सकती है, इसलिए उसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य के प्रति भी प्रतिकूल हो सकता है। इसलिए सकारात्मक रवैया आप जितना अधिक आप रखेंगे, आपका व्यवहार लोगों से उत्तम बना रहेगा। इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ेगा, आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य नारायण भगवान को एक तांबे के पात्र से जल अर्पण करें, यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज हो सकता है। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणामों की इस प्रकार से प्राप्ति हो सकती है। कुल मिलाकर के आज का समय आपके कामकाज के साथ साथ व्यवसाय के लिए बेहतर साबित हो सकता है। लंबी यात्रा के योग आपके द्वारा बन सकते हैं और आप अपने परिवार के साथ कहीं यात्रा पर भी आज जा सकते हैं। यात्रा करना आज आपके लिए सुखदायक रहेगा। यदि आप व्यापार आदि करते हैं तो व्यापार में कोई अच्छा अवसर आज आपको प्राप्त हो सकता है, जो बड़ी डील आपके द्वारा कर सकता है। आप, आपको उससे भविष्य में भी काफ़ी लाभ की प्राप्ति हो सकती है। आज कोई नया अवसर आपको प्राप्त हो सकता है। किसी भी अवसर को अपने हाथ से आप जाने नहीं दें तो बेहतर रहेगा।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि परिवार के अनुसार आपको मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी। आपके परिवार में कुछ अप्रत्याशित घटनाएं घटित हो सकती है, लेकिन साथ ही आप अपने घर पर कुछ शुभ या मांगलिक आयोजनों में भाग ले सकते हैं जो आपके मन को शांति देंगे। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपको अपने परिवार के सदस्यों और मित्रों से अच्छा समर्थन व सहयोग मिल सकता है। आपके बच्चे अपने क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे, आपको उनसे गर्व की अनुभूति हो सकती है। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो प्रोफेशनल लाइफ में कुछ अनिश्चितता का सामना आज आपको करना पड़ सकता है। आपको अपने उत्पादों की गुणवत्ता का ख्याल रखने की आज आवश्यकता रहेगी। कुछ अप्रत्याशित धन लाभ के संकेत आज आपके लिए बन रहे हैं। कहीं से आपको धन की प्राप्ति भी आज आपको हो सकती है। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से आपका रहने वाला है कि आज जीवन साथी के स्वास्थ्य की समस्या आपको परेशान कर सकती है, इसलिए आज बेहतर होगा कि जीवन साथी के स्वास्थ्य का आप ध्यान रखें तो उत्तम रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान राधा कृष्ण जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके उनको मिठाई का भोग अर्पण करें, उसी का प्रसाद वितरण करवाएं। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज हो सकता है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर करना नहीं भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।